हेलो दोस्तों, मैं मुस्कान सिंह आपका हिंदी ज्ञान बोध चैनल पे स्वागत करती हूँ। इस बार की ugcnet परीक्षा में मैं ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से JRF क्वालिफाई की हूँ। इस सफलता का श्रेय मैं अपने माता-पिता, गुरुजन के अतिरिक्त डॉली मैम और विशेषकर इनके चैनल को देना चाहूँगी। ज़्यादा समय नहीं लेते हुए यदि स्ट्रेटजी की बात करें तो इस परीक्षा के लिए जो मेरी स्ट्रेटजी रही, खासकर हिंदी साहित्य के लिए, तो ये रहा कि मैंने बहुत ज़्यादा किताबें नहीं पढ़ी। समय चूँकि ऐसा है कि इस परीक्षा के एक ख़ास पैटर्न है और इस खास पैटर्न को आप फॉलो करने के लिए मैम का चैनल, मैम के चैनल को आप यदि सही तरीके से फॉलो कर रहे हैं तो आपको वो पैटर्न समझ में आ जाएगा। और उससे भी सबसे ज़्यादा जैसे मैम बोलती हैं कि आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को भर भर के लगाइए, तो यही काम मैंने किया है। इसके पहले मैं आपको बता दूं कि मैं 3 बार नेट उत्तीर्ण कर चुकी हूँ, लेकिन JRF पिछली बार कुछ नंबर से चूक गया, अ, कुछ पॉइंट से चूक गया, तो इस बार मैंने कसर नहीं छोड़ा। उसमें मैम के चैनल का बहुत ही ज़्यादा योगदान है। पिछली बार जब मैं इसके संपर्क में आई तो मुझे सबसे ज़्यादा सटीक लगा, क्योंकि ये जो बताती हैं टू द पॉइंट बताती हैं, और यही काम मैंने किया, टू द पॉइंट तैयारी करना शुरू की। जैसे कि मैम का है कि हर एक वीडियो हर एक टॉपिक पे बना हुआ है और मैम बार-बार हम लोग को ध्यान दिलाएं कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के माध्यम से कि देखिए एक टॉपिक से जैसे नाटक है तो यहाँ पे जो है कि मोहन राकेश के नाटक से उसको पूछना ही पूछना है, सुरेंद्र वर्मा के नाटक से पूछना ही पूछना है, चाहे उनकी आ, कोई भी पूछ ले। अगर इस बार आषाढ़ का दिन पूछा तो हो सकता है आ, ये लहरों का राजहंस पूछ ले। तो इस तरह का मतलब घुमा फिरा के पूछना है। तो ये चीज़ें मैम के वीडियो में हमने देखा कि वो बार बार ध्यान दिलाती हैं और अक्सर इंसान बहुत सारी चीज़ों को पढ़ता है, हमें पता है कि गोविंद पांडे पढ़ना है, फिर भी हम, हम पढ़ते हैं, प्रश्न नहीं लगाते हैं। ये काम नहीं करना है आप। मैं जो प्रीफर की थी वो सिर्फ गोविंद पांडे को मैंने कई राउंड पढ़ा, उसके हर एक टॉपिक का नोट्स बनाया उससे। और मैम के चैनल का भी मैंने क्या किया कि देखिए कुछ भी है जो आजकल लोग फ़ोन को बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, ठीक है वो अपनी जगह है, लेकिन हमें खुद भी काम करना पड़ता है। मैम का जो भी वीडियो था उसको मैंने नोट डाउन कर लिया और मैं जैसे नाटक पे इनका जो वीडियो था उसको मैंने रोक रोक के पूरा नोट डाउन किया और ख़ुद का नोट्स बनाया, उसको जहाँ भी होता था जितनी बार होता था रिवीजन किया। और एक ख़ास सेक्टर आप देखेंगे जहाँ से हर बार प्रश्न आता है, जैसे कि छायावाद उठाते हैं, छायावाद के चार कवि हैं, चार, तो उनसे हर बार निराला, महादेवी वर्मा, जयशंकर प्रसाद, इन लोगों से इनसे प्रश्न पूछना ही पूछना है, चाहे उनकी जन्मतिथि से पूछे या उनकी कविता से पूछे या उनके या उनकी काव्य पंक्ति से पूछे, प्रश्न उन्हीं से पूछना है किसी न किसी, तो हम क्यों ना इनके हर चीज़ को रट जाए। तो यही किया था, जैसे जयशंकर प्रसाद को मैंने लिया तो उनकी जन्मतिथि, उनके उनकी काव्य रचना, उनका जो नाटक है उसका विषय वस्तु, उसके पात्र, सब कुछ को मैंने एक जगह नोट डाउन करके उसको रटना शुरू किया। इस तरीके से यही मैंने स्ट्रेटजी अपनाया और मुझे काफ़ी ज़्यादा लाभ हुआ और मैं दिल से मैम का आभार व्यक्त करती हूँ। मुझे बहुत ज़्यादा खुशी है कि मैम के सहयोग से शादी के बाद भी मैं JRF क्वालिफाई कर पाई हूँ और मैम के वीडियो का बहुत ज़्यादा योगदान है। और दोस्तों, आप लोगों से मैं यही अनुरोध करूँगी कि स्ट्रेटजी को सही तरीके से फॉलो कीजिए, मेहनत कीजिए, मेहनत का कोई विकल्प नहीं है और ख़ुद मेहनत कीजिए। ये आजकल ये है कि आप कोई चैनल सब्सक्राइब कर ले रहे हैं, वो वीडियो अपलोड करेंगे तभी आप पढ़ेंगे, ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए। बस वहाँ से आप गाइडेंस लीजिए और ख़ुद मेहनत कीजिए। बहुत ज़्यादा किताबों के पीछे भागने की ज़रूरत नहीं है। यदि आपका बैकग्राउंड है हिंदी, आप जैसे आपने बीए में, एमए में बहुत अच्छे से पढ़ा है तो आपको बस सरस्वती पांडे बहुत है। लेकिन यदि बहुत अच्छे से नहीं पढ़ा है तो एक बार कम से कम एक ओवरव्यू जानने के लिए हिंदी साहित्य का इतिहास पढ़ना ज़रूरी है। उसके लिए पतली सी किताब है रामचंद्र शुक्ल, रामस्वरूप चतुर्वेदी, इनको आप पढ़ जाइए, कम से कम इन दो किताबों को अवश्य पढ़िए, मैं आपको बोलूँगी। और उसके बाद बस सरस्वती पांडे से फैक्ट्स को रटिए। सारे फैक्ट्स नहीं रटना है, जैसे मैम के वीडियो में है कि आपको खास सेक्टर को खास चीज़ों को रटना है, जहाँ से प्रश्न आते हैं उन्हीं को आपको कम से कम जो प्रीवियस ईयर के प्रश्न पत्र हैं उनको तो आप बिल्कुल रट जाइए, क्योंकि एग्ज़ाम में सिक्सटी परसेंट जो प्रश्न होते हैं वो प्रीवियस ईयर के ही होते हैं। सिक्सटी से sixty five percent, sixty five percent आप उधर कर ले रहे हैं तो और दस पंद्रह नम, दस कभी कभी दो पैसेज पूछ देता है तो दस नंबर आप वहाँ से पैसेज को अच्छे से कर लीजिए तो ला सकते हैं। फिर कथन और कारण वाले जो प्रश्न हैं उन्हें भी बहुत आसानी से किया जा सकता है। तो इस तरीके से आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं। जैसे इस बार मेरा जो सिक्सटी सेवन मार्क्स था, सिक्सटी सेवन मार्क्स था मेरा हिंदी में और ट्वेंटी नाइन मार्क्स था मेरा फ़र्स्ट पेपर में। तो अब मैं आती हूँ फ़र्स्ट पेपर के स्ट्रेटजी पे। तो फ़र्स्ट पेपर के स्ट्रेटजी में मैंने के एस मदान की पुस्तक को ज़्यादा प्रीफर किया था, क्योंकि मैं अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में भी सम्मिलित होती हूँ तो मैथ्स बैकग्राउंड मेरा रहा है, तो मैथ्स को, मैथ्स रीजनिंग और पैसेज पंद्रह नंबर तो मैं यहीं से बहुत आसानी से ला ली। और बाकी रिसर्च एप्टीट्यूड को मैंने पढ़ा था, टीचिंग एप्टीट्यूड इन सबसे भी आप इन सब पे काम कीजिए, एक बार पढ़िए और देखिए यहाँ भी वही लागू है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, क्योंकि वहाँ से आपको एक अनुभव हो जाएगा कि खास एरिया से प्रश्न पूछता है, उस पर आप काम कीजिए। जैसे सैंपल से रिसर्च एप्टीट्यूड में जाइए तो सैंपल से उसको प्रश्न पूछना ही पूछना है, अनुसंधान के चरण से प्रश्न पूछना ही पूछना है। तो इन सब चीज़ों को आप रट जाइए, यही है मेरी स्ट्रेटजी और आप लोग इसको फॉलो कीजिए और बिल्कुल लाभ उठाइए। और दूसरी चीज़ ये है कि एग्ज़ामिनेशन हॉल में एग्ज़ामिनेशन हॉल में आपका दिमाग पे प्रेशर ना बने, इसके लिए मैं व्यक्तिगत रूप से हो सकता है आप इससे सहमत ना हो, फिर भी मैं बताना चाहूँगी कि इस बार जो मैंने स्ट्रेटजी रखा वो ये रखा कि एक घंटे मैंने उन प्रश्नों को किया जो मुझे आता था। फिर सेकंड राउंड में मैंने एक घंटे में पहले मैथ्स और पैसेज को किया, क्योंकि ये जो सेक्टर है दिमाग पे प्रेशर ज़्यादा बन जाता है तो फिर आप सॉल्व नहीं कर पाते हैं, या तो कैलकुलेशन गलत करेंगे या फिर पैसेज पढ़ने में गलत कर देंगे। और ये सेक्टर ऐसा है कि आप आराम से करेंगे तो बिल्कुल सौ प्रतिशत नंबर ला सकते हैं पैसेज और मैथ्स में। तो मैं कहूँगी कि आप इसको दूसरे घंटे में कीजिए, फिर तीसरे घंटे में जाके उन प्रश्नों को कीजिए जो आपने छोड़ा है या जो आपको आता नहीं है, तुक्का लगाना है या फिर कन्फ्यूजन है। तो आप इस स्ट्रेटजी को अपनाते हुए मेरे पास आधा घंटा समय बच गया था। जैसे और लोग कहते हैं कि उनके पास समय नहीं बचा, मेरे पास भी तीन तीन बार के अटैम्प्ट में ऐसा ही हुआ कि समय नहीं बचता था, लेकिन इस बार मुझे इस स्ट्रेटजी से लाभ हुआ। आप लोग भी अपना सकते हैं। ठीक है दोस्तों, मैम को एक बार धन्यवाद, तहे दिल से धन्यवाद देते हुए आप सबको मैं सलाह दूंगी कि आप इस चैनल को अच्छे से फॉलो कीजिए, इनके बताए हुए हर दिशा निर्देश को अपने अपने परीक्षा रणनीति में शामिल कीजिए, अवश्य लाभ होगा। और इसी के साथ आप सबको ढेर सारी शुभकामनाएं।